नमस्कार, SPN9news में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एक तरफ महाराष्ट्र में 288 विधानसभा सीटों पर चुनाव, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के अध्यक्ष आशीष शेलार का नवाब मलिक पर हमला साधना। नवाब मलिक को लेकर ये कहना कि भारतीय जनता पार्टी समर्थन नवाब मलिक का नहीं करेगी, नवाब मलिक को हम नहीं चाहते कि ajitpawar गुट चुनाव लड़ाए। तो वहीं नवाब मलिक ने एक बड़ा संकेत दिया था कि ajitpawar के जरिए वो बड़ा फैसला लेंगे। ajitpawar उन्हें टिकट देते हैं तो ठीक, वरना वो निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरने के लिए तैयार हैं। इन शब्दों का इस्तेमाल नवाब मलिक करते हुए नजर नहीं आए थे, लेकिन नवाब मलिक ने इशारों इशारों में कहा था कि सारी तस्वीरें 29 अक्टूबर को साफ हो जाएंगी और आज 29 अक्टूबर है। और नवाब मलिक को लेकर यही कहा जा रहा है कि महाराष्ट्र की राजनीति में नवाब मलिक डबल गेम खेलते हुए नजर आ रहे हैं। बीजेपी एनसीपी में तकरार बढ़ सकती है और इस बीच में अपनी बेटी सना मलिक को अणुशक्ति नगर से चुनावी मैदान में उतरवा देते हैं, लेकिन अपनी सीट को लेकर मुश्किलें बढ़ा रहे हैं गठबंधन की। आपको बता दें, महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए आज नामांकन का एक तरीके से आखिरी दिन माना जा रहा है। एमवीए से लेकर महायुति में सीटों के बंटवारे का मसला सुलझाने का भी आखिरी दिन है। इस बीच नवाब मलिक को लेकर कई बड़े दावे किए जा रहे हैं और खुद नवाब मलिक खुलासा कर रहे हैं। आपको बता दें कि, अ, जो नवाब मलिक हैं वो ajitpawar गुट से आते हैं और नवाब मलिक अब खुद चुनाव लड़ने जा रहे हैं। नवाब मलिक आज मानखुर्द शिवाजीनगर विधानसभा सीट से नामांकन भर सकते हैं और अगर ये नामांकन ajitpawar गुट के जरिए होता है तो यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ajitpawar गुट से नाराज नजर आ रही है। तो वहीं दूसरी तरफ देखा जाए, निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरते हैं तो फिर भी मुश्किलें महायुति गठबंधन की बढ़ सकती हैं। आपको बता दें, यहाँ दिलचस्प यह है कि अभी तक ना ही sharadpawar गुट और ना ही ajitpawar गुट की एनसीपी ने नवाब मलिक को टिकट दिया है। ऐसे में देखने वाली बात होगी कि वे निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरते हुए नजर आएंगे या किसी पार्टी का सहारा लेंगे। नवाब मलिक का दावा है कि वे आज ही नामांकन करेंगे और आज वैसे भी आखिरी दिन है। अब देखना होगा कि आखिरकार क्या कुछ फैसला निकलकर सामने आता है।